हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल सतेंदर गुरुजी में दोस्तों आज के इस वीडियो में हो में लोग मुस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक मैथ जिसमें सिंपलिफिकेशन चैप्टर में फ्रैक्शन का एक कुर्शन हमने लिया है जिसमें मेरे दोस्तों सबसे पूछा जाता है आपसे smallest और greatest हैनि सबसे छोटा और सबसे बारा भीन ग्याद करना बहुत सारे मेरे दोस्त को प्रबलम होता है ऐसे प्रशन को बनाने के लिए इसमें ऐसा ट्रिक बताऊंगा मेरे दो जिसकी सहता से आप मात दो सकेड में इसको solve कर लेंगे आप ठीक है बहुत ही आसान ट्रिक बताने वाले है बिलकुल वीडियो के आंते तक जरूर बने रहेगा तो चलिए शुरू करते हैं और आपको मैं concept के साथ बताने का प्रयास करूँगा चलिए देखते हैं आपसे अगर question यहाँ पर जैसे पूछा गया है कि निमिली लिखित में कौन सी भीन सबसे बारा है आपके सामने अरबी ग्रूपटी 2018 में पूछा गया है सबसे पहले इसके लिए हम एक concept सिखते हैं चलिए concept सिखेंगे उसके बाद हम लोग इसका answer जल्दी जल्दी कर देंगे ठीक है जब तक हमें concept मालूम नहीं होगा हम कैसे बता सकते हैं कौन बारा कौन चोटा एक बार हमें concept मालूम होगे ना तो हम बिल्कुल जिन्दगी में कभी गलत नहीं कर पाएंगे ध्यान से देखेंगे इसके लिए trick सिखेंगे देखो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि एक बाटा तीन और पांच बाटा चोओ में सबसे बारा भीन कौन है सभसे जोटा भीन कौन है यह भी पूछा जा सकते आपसे आपसे माल लेजे हम पूछ रहे है कि इस दोनों hoor selecting में सभसे बारा भीन कौन है हम लोगों को क्या बताना है सभसे बारा भीन बताना है तो इसके लिए देखो दोनों fraction compare करने के लिए हम आपको एक trick बता रहे हैं देखो कुछ नहीं करना मेरे दोस्त सबसे पहले इसमें करना क्या इसको cross गुना कर देना है ठीक है cross गुना जिसे cross multiplication method भी कहा जाता है देखो इसको कर देना गुना नीचे से उपर एकरा में तीन से उपर एकरा को तिर से cross गुना करना ठीक है यहनि छे के गुना एक में करेंगे कितना बनेगा छे बनेगा समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं यह बता यह पहले छे का गुना हम जब एक में करेंगे तो कितना बनेगा छे बनेगा 6 का गुना एक में करेंगे 6 बनेगा 3 का गुना पांच में करेंगे तो कितना बनेगा 15 बनेगा इए बताइए मेरे दोस्त 6 बारा की 15 बारा हम सभी कोई जानते हैं 15 बारा है तो इसका मतल़ यहाँ पर fraction ऐसे होगा ऐसे सिंबल देंगे इसका मतल़ होता है 12 जिधर मो खुला होत जैसे जिधर मो खुलता है उसे बारा बोला जिधर मो बंद होता है उसे छोटा करते है ते आप 6 बारा की 15 बारा ते यहां से हमने निकाला की 15 बारा अच्छा इब ते 15 रीपर जेंट किनको कर रहा है 15 रीपर जेंट कर रहा है पांच बटा छे को किन को पांच बटा छे को तई फ्रेक्शन में सबसे बारा कौन होगा भाई सबसे बारा कौन होगा पांच बटा छे जो फ्रेक्शन है सबसे बारा होगा ठीक है अच्छा एक बटा तीन क्या होगा सबसे छोटा होगा अच्छा मेथर तो बहुत सार है मेरे दो-दो का compare करके जाच करना होता है सबसे पहले आप एक तरीका है कि एक को तीन से भागा दो और पांच को छे से भागा दो ठीक है मेरे दोस्त तब बताओ लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि भागा तेने में बहुत टाइम जियान होता है तो कुछ नहीं करना सीधा सीधी क्रोस गुना कर देना सीधा सीधी क्रोस गुना कर देना इसका मतलब पंदरा रिपरजेंट कर रहा है पांच बटा छे को इसलिए पांच बटा छे जो है सबसे बारा हो गया एक बटा तीन सबसे छोटा हो गया इसी concept का यूज करके मेरे दोस्त पूरा का पूरा question आपको चुटकी बजाते ही solve करा दूगा ठीक है अच्छा इम पहला method हो गया एक दूसरा method और है मेरे दोस्त आपको मैं बता दूँ जैसे इन ही दोनों में बताना है अपकी बता यह सबसे छोटा कौन है देखो आपको मैं बताता हूँ LCM method LCM method क्या है LCM method E है कि नीचे में यहाँ पर 3 है यहाँ पर नीचे में कितना है 6 है दोनों जगए जो हर है न हर को समान कर लो तो क्या करो 3 और 6 का LCM 3 और 6 का LCM कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा ठीक है तो मेरे दोस्त आल्रेड यहाँ पर 6 दिया गया है करना होगा अच्छा दूसे गुना तो हम एक जगे नहीं कर सकते हैं क्योंकि दोसे गुना हमें करना होगा दोसे उपर भी गुना करेंगे दोसे नीचे गुना करेंगे तभी तो जाके दोनों कटके एक होगा भेलू में कोई चेंज नहीं जाएगा तो इउपर में हो जाए पर दो या कम दो और नीचे मोह जाएगा तीन दूनी छो अच्छा यहां पर पांच बटा छे है तो यहां पर छे बनाने के लिए एक से उपर कुना एक से नीचे कुना करो चाहे न करो कोई फरेक नहीं परता तो यहां तक बात समाज में आपको आया है ना बिल्कुल यानि कह समान हो गया तो ध्यान से सीखेंगे और समझने का परयास करेंगे नोट करेंगे जिसका अंस सबसे बारा वह फ्रेक्शन भी सबसे बारा और जिसका अंस सबसे छोटा वह फ्रेक्शन सबसे छोटा देखेंगे यहां पर हर समान है यहां भी छे है यहां भी छे है तो मेरी द यहाँ पर जिसका भेलु सबसे बारा वा फ्रेक्षन भरी जिसका अंश सबसे चोटा वा फ्रेक्षन चोटा इी बात को ध्यान में रखे चलिए अब हम कोशचंझ नमबर एक से शुरू करते हैं देखू मेरे दोस्त यहाँ पर कोशचंझ है निमने लिखित मेसे कौन से भिण सबसे बरी है निमने लिखित में से कौन सा भिन सबसे बरी है मेरे दूस्ट देखो यहाँ पर छोटा छोटा नमबर है अजब छोटा छोटा नमबर दिया जाता है न मेरे दूस्ट तो यहाँ पर हम इसको cross multiplication मेथर से कर सकते हैं तिर्चा तिर्ची गुना से हम इसको आराम से कर सकते हैं ठीक है तो चलिए यहीं पर करते हैं हम क्या करेंगे एक बटा आठ और दो बटा भारों में compare करेंगे सबसे बारा क्या यहां हम लोग उसे सबसे बारा पुछा है तो जो छोटा आएगा उसे हम भूल जाएंगे ठीक है भाई एक बटा आठ और एक बटा बारा में सबसे बारा भीन कौन है इसी को हम compare करके जाच करेंगे ठीक है दोस्त करते हैं गुना तीर्चा गुना करेंगे नीचे से उपर गुना यहां नीचे से उपर गुना यहां तहीं कितना हो जाएगा बारा या कम बारा अई हो जाएगा आठ हम लोगों से पूछा है सबसे बारा तहीं बते आठ बारा की बारा बारा नहीं बारा बारा आया है इसका मतलब है मेरे दोस्त एक बारा जो आठ है न इस सबसे बारा है तो हम दो बारा बारे को मेरे दोस्त हमन जाएगा आठ दूने 16 इवर दो दो Pier 12 बारा की 16 मेरे तो 16 बारा है इसका मतलब एक बटा आठ छोटा आ गया, दो बटा जो 12 को यहीं पे भूल जाएंगी किमनि लोगों को 12 दोस्त को gaan दो जाएंगे तो मेरे दोस्त केंले 17 बटा जाएंगे ये 2 बटा 12 3 16 बारी Ben इसको भी क्रोस गुना करेंगे भाई क्रोस गुना करेंगे ती हो जाएगा सोरे दुनी 32 आया हो जाएगा बारत्यां कितना हो जाएगा बारत्यां बारत्यां 36 हो जाएगा इसका मतलब तीन बाटा 16 बारा भी ना गया दो बाटा 12 हार गया यह छोटा है तो इसको भी हम कट करे क्योंकि 3 बटा 16 बढ़ा आया था तो 3 बटा 16 आ यहां पर कितना है भाई 4 बटा 20 इसमें देखो कौन बढ़ा कौन छोटा इसको भी क्रोस गुना करेंगे तो यह हो जाएगा 20 गुना 3 60 हो जाएगा आज 16 का 64 हो जाएगा इसका मतलब 3 बटा 16 चार बटा 20 से छोटा है तो इसक सबसे बारा भी हैं चार बटा 20 ओप्स नंबर भी इस कोशन का राइट अंसर होगा ठीक है दोस्त किस परकार हमने सल्व किया है मैं उम्मिद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया है तो हबराने की बिल्कुल भी आउ सकता नहीं है मेरे दोस्त अगले कोशन में एक डाउट क multiplication लगाओ 2-2 में Cross 2-2 में करूँ 2-7 और 1-3 में बता हो सबसे बारा कोन है Cross गुना करेंगे सात का गुना एक में करेंगे 3 का गुना दो में करेंगे 3 दुनी 6, 7 एकम 7 E बत ये 6 बारा की 7 बारा मेरे दो 7 बारा, इसका मतलब 1 बत तीन फ्रेक्शन बारा है हमें छोटा नहीं लेना है क्योंकि कुश्चन में सबसे बारा पुछा है इसलिए छोटा को हम कट करेंगे तो 2 बता 7 छोटा है 1 बता 3 से, इसलिए में 2 बता 7 को नहीं ले सकता 1 बता 3, 2 बता 7 और 1 बता 3 में 1 बता 3 बारा हो गया इसलिए 2 बता 7 को में यहीं पे छोट दूँगा अब 1 बता 3 और 5 बता 6 में देखेंगे 12 कौन है मेरे दोस्त 1 बता 3 और 5 बता 6 में देखेंगे 12 कौन है, क्रोस गुना कर दो 6 एकम 6 5 तिया 15 इबते है 6 बरा की 15 बरा मेरी तूस्ट 15 बरा इसका मतलब 5 बटा 6 से 1 बटा 3 क्या है, छोटा है इसका मतलब मैं इसको भी क्रोस कर दूँगा, क्योंकि 1 बटा 3 जो है 5 बटा 6 से छोटा आ गया, इसका मतलब 2 बटा 7 छोटा है, 1 बटा 3 से, 1 बटा 3, 5 बटा 6 से छोटा है तो इसको भी कटिंग करेंगे अब हम इन दोनों में देखेंगे कौन बरा 5 बटा 6 दिया है उसके बाद यहां पर 3 बटा 4 दिया है इसमें क्रोस गुणा हम करेंगे ठीक है, तो इह हो जाएगा 5 गुणा 4 कितना हो जाएगा 20, 5 गुणा 4 कितना हो गया भाई 20 हो गया समझ पारें, 5 बटा 20 हो गया, 4 की 18 हो गया, इसका मतलब 3 बटा 4 से 12 है कौन 5 बटा 6, कुल मिला के 2 बटा 7 छोटा 1 बटा 3 और 3 बटा 4 भी छोटा है हमारा एंसर क्या होगा सबसे 12 बहिन कौन सा आया 5 बटा 6, option number A, इस question का right answer होगा ठीक है दोस्त, उमीद है कि आप इस question को जरूर समझे होंगे नहीं समझे, तो भी कोई दिक्कत नहीं है फिर से अगला question में मैं बताऊंगा चलिए, अगला question अगला question में पुछा गया निम्ने लिखित में से कौन सा भीन सबसे छोटा पुछा गया है चलो कोई दिक्कत नहीं है सबसे छोटा पुछा है तो सबसे बारा वाले को हम cutting करेंगे भूल जाएंगे देखो सबसे पहले 5 बटा 11 और 7 बटा 12 में हम लोग चेक करेंगे सबसे छोटा कौन है देखो 5 बटा 11 यहाँ पर है 7 बटा 12 ठीक है यानि क्रोस गुना करेंगे ठीक है तो इस कितना होगा 12 गुना 5 60 हो जाएगा 11 साथ 77 हो जाएगा इसका मतलब साथ छोटा है तो साथ छोटा है हम लोगों को सबसे छोटा चाहिए तो हम 12 वाला को कटिंग करेंगे यहीं साथ बटा 12 जो है 12 है फ्रेक्शन इसलिए हम इसको नहीं ले सकते हम लोगों को छोटा चाहिए ठीक है भाई, तो हम इसको cutting करेंगे, 7 बटा 12 नहीं लेना है क्योंकि हमें छोटा चाहिए, तो अभी तक इन दोनों में compare किया, तो 7 बटा 12, 12 या 30 हम नहीं लेंगे, अब हम compare करेंगे 5 बटा 11 और 8 बटा 13 में, ठीक है, 5 बटा 11 और 8 बटा 13 में compare करेंगे कौन छोटा है, सबसे पहले इसको भी हम cross गुना करेंगे भाई, ध्यान देंगे, तो यह हो जाएगा 13 पचे 75, अई हो जाएगा 1888, यह बता यह 88 बटा 12 की 65 बटा, नहीं 88 बटा, इसका मतलब 8 बटा जो 13 है न, ओ 12 है, तो हम 12 बटा को नहीं ले सकते क्योंकि हमें छोटा बेंसर चाहिए, तो हमे 13 से भी छोटा है 5 बटा 11, अब हम compare करेंगे, 5 बटा 11 और 9 बटा 17 में, ठीक है, 5 बटा 11, 9 बटा 17 में देखेंगे छोटा कोन है, 9 बटा 17 में देखेंगे छोटा कोन है, इसको भी cross गुना करेंगे हम, तो यह कितना होगा, 70 हो जाएगा, कितना भाई, 85, अई गारे 99, यह बत मतलब 85 है, all 85 representation, फाच बटा ये गारे को कर रहा है। जिधर भाइलू छोटी, वो छोटा ओगा तरहेuelyकंगा पूछ 19 बटा सत्रर स भी फाच बटा येगारे छोटा है, इसका मतलब है पाच बटा ये गारे ऑप्सिन नमबर बी में दिया हैek, यह सबसे छोटा है। पांच बटा ये गार है सबसे छोटा हम लोग उसे छोटा पूछा था बात खत्म आगे बढ़ा जाया चलिए कुश्चन नमबर चार है मेरे दोस्त इसको गुना करना होगा लेकिन मेरे दोस्त यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं यहाँ 42 से 16 में गुना करना और 21 से 29 में गुन बराबर कर लो, ठीक है, बराबर कर लो, तो 7, 14, 21 और 42 का LCM कितना होगा, मेरे दोस्त, आप कहोगे भईया, इसको आप cross multiplication method से क्यों नहीं बता रहें, तुम चाहो तो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर 12 नंबर है, तो थोरा गुना करने में तकलिफ होगी न चलो, सबसे 12 पूछा गया है, हम इसको LCM method से भी करा देंगे, और गुना वाला से भी करा देंगे, cross method से इसको हम सीखते हैं, मेरे दोस्त, cross method क्या कहेगा, ध्यान से देखेंगे, सबसे पहले दो-दो का compare करेंगे, 5 बटा, 7 और 9 बटा, 14 को compare करेंगे, ठीक है, 5 बटा, 7 और 9 बटा, 14 में compare करेंगे, कौन 12 है, कौन छोटा है, देखेंगे ध्यान से, यहाँ पर हम इनको cross गुना करेंगे, ठीक है, तो कितना होगा, 14 पचे हो जाएगा, 70, और 9 सत्य हो जाएगा, कितना, 63, यह बत यह 63, 12 है कि 72 है, 63, 12 है कि 72 है, मेरे दोस्त, 72 है, तो 72 है, इसका मतलब है कि 9 बटा, 14 फ्रेक्शन, 9 बटा, 14 फ्रेक्शन, छोटा है, क्यक्का से, 5 बटा, 7 से, हम छोटा को काट कियों दे रहे हैं, क्यों हमें सबसे 12 चाहिए, तो हम 12 वाला को लेंगे, छोटा वाला को छोड़ देंगे, ठीक है, अब हम compare करेंगे, 5 बटा, 7 और 16 बटा, 21 इनको ह कितना हो जाएगा 21 गुना 5 105 होगा और 16 सते 100 बारे होगा इबते इसमें कौन बारा 105 बारा की 102 बारा मेरे दोस्त 102 आया इसका मतलब कि 5 बटा जो 7 है वो 16 बटा 21 से छोटा आ गया इसका मतलब इसको हम नहीं ले सकते अब हम compare करेंगे 16 बटा 21 और 29 बटा 42 में कौन बारा है ठीक करेंगे भाई 29 बटा कि करा से 42 ठीक है इन दोनों में देखेंगे कौन बारा है कौन छोटा है अब गुना करके देखो भाई इसलिए हम बता रहे थे LCM अथर से इसको कर लो गुना करोगे तो 16 को 42 से गुना करोगे कितना होगा 16 दूने 32 के दू हासिल के अतना 3 16 चोका 64 और 29 को 21 में गुना करो 29 एकम 29 के 9 हासिल केतना दू 29 दूने 38 और कितना 69 ये बताइए मेरी दोस्तispering 5592 कि 502 क्योंकि 29 करोगे तो कितना होगा 29 एकम 29 के 9 हासिल केतना दू 29 दूने 58 के 46 नहीं मेरे इस 60 होगा फिर से गुना करो 29 एकम 29 के 9 हासिल केतना 29 एकम 29 के 9 हासिल केतना 29 दुनिया अंठाओन दो साथ 609 अच्छे सब बहुत्तर में 12 है 602 इस बहुत्तर क्या करा भाईलू है 16 बटा 21 के तेने कि 29 बटा 42 भी छोटा आ गया तो सबसे 12 कौन 16 बटा 21 इस कोशन का राइट अंसर होगा आप्सन नमबर A ठीक है भाई गुना करने में थोड़ा तकलिप हो रही है की नहीं हो रही है इसलिए हम बता रहे हैं कि इसको LCM मेथर से कर लो चलो LCM मेथर से भी बता देते हैं मेथर नमबर दो से भी पहला मेथर समाझ गये होंगी LCM मेथर से बता देते हैं देखो 7, 14, 21, 42 है ना इस सभी के LCM लेके हर्स को समान कर लो ठीक है यानि इन सभी के LCM लो 7, 14, 21, 42 का जब तुम LCM लोगे ना तो जानते हो कितना होगा LCM होगा 42 ठीक है चलो तो इसके LCM कितना होगे 42 होगा यहाँ पर कोना में लिख लेते हैं 42 अब इन सभी में नीचे 42 बनाना ठीक है तो 5, 7, 7 में करा से गुना करें कि नीचे 42 हो जाए तो 6 से उपर नीचे गुना करेंगे तो 42 हो जाएगा तो उपर भी करना परेगा 6 पाचे 30 उपर भी करना परेगा 6 पाचे कितना हो जाएगा 30 हो जाएगा नीचे भी करना होगा 6 सते 42 बहुत बनिया अब देखो दूसरा दूसरा क्या है 9 बटा 14 14 को 42 बनाने के लिए 3 से गुना करना परेगा तो उपर नीचा 3 से 9, 3 की 27 ठीक है चोदत यहां 42 बहुत बर्यां आगे बर्भू यहां 16 बटा 21 है 21 नीचे 42 बनना है तो 21 को 42 बनने के लिए 2 से गुना करना होगा तो उपर भी 2 से गुना तो 16 दुना 32 है 21 दुने 42 आगे बर्भू 29 बटा 42 है ना अब देखो सब जगर नीचे में 42 आ चुका है ठीक है मेरे दोस्त देखो हमने कंसेप्ट जो बताया था इसके इवज यहां पर हो गया देखो जब हर समान हो जब हर समान हो तो जिसका नुमिरेटर बारा उस सबसे बारा 16 बटा 21 को तो LCM में थर्चाप का एंसर 16 बटा 21 सबसे बारा है ठीक है अगर सबसे आपसे छोटा पुछा जाए तो सबसे छोटा 29 होगा 29 के करा को रिपरजेंट कर रहे है 29 बटा 42 को सबसे छोटा हो जाए गई लेकिन हम लोगों से सबसे बारा पुछा है तो सबसे बारा आपसन एस है ठीक है भाई चलिए लास्ट कोश्चन कोश्चन नमबर पांच ही कह रहा है निमने लिखित भीनों में से सबसे बरी भीने ग्याद करें यहाँ पर भी क्रोस मल्टिपलिकेशन लगा दो, इन दोनों में गंपेर करके देखो सबसे बारा कॉन है और सबसे छोटा कोन है भाई सबसे पहले हम आठ बटा 11 और 15 बटा 19 में जाच करेंगे कि 12 कोन है और छोटा की है क्योंकि हम लोग उसे 12 पूछा है तो छोटा को भूल जाएंगे 19 गुना 8 करेंगे कितना होगा 19 अठे 52 15 को हम 11 से गुना करेंगे कितना हो जाएगा 15 तो हैं 1500 15 165 यह बता ही 162 बढ़ा की 165 बढ़ा नहीं 165 बढ़ा इसका मतलब हमें छोटा को नहीं लेना है 8 बटा 11 छोटा आ गया तो ही छोटा हो गया अब हम कंपेर करेंगे यहाँ पर ठीक है 15 बटा 19 जो है 8 बटा 11 से बढ़ा है तो इसको कंपेर करेंगे 4 बटा 5 से एकरा में कौन बढ़ा है तो इनको CMU वहीं प्रोसेस करना है गुना तो 15 गुना 5, 15 75 हो जाएगा 19 चोटा चीहत्तर इसका मतलब 15 बटा 19 चोटा आ गया तो हम इसको नहीं लेंगे अब हम 4 बटा 5 को कंपेर करा देंगे 13 बटा 21 से ठीक है 4 बटा 5 को हम कंपेर करा देंगे 13 बटा 21 से एकरा में देख लेंगे 12 और चोटा यहाँ पर गुना करेंगे किस गुना चार कितना हो जाएगा 84 और 13 पच्चे 65 यह बताइए 84 बड़ा की 65 नहीं 84 बड़ा और 84 रिपरजेंट कर रहा है केकरा को 4 बटा 5 को बात को समझ रहे हैं कि नहीं केकरा को 4 बटा 5 को तो यह बताइए मेरे दोस्त यहाँ पर हमारा सबसे बारा कौन हो जाएगा 4 बटा 5 ऑप्सन नमबर यह इसका राइट एंसर होगा ठीक है दोस्त चलिए तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को एक कुश्चन बहुत बहनिया तरीका से समझ में आ गया होगा यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास सेर करें मिलते हैं नेक्स्ट वेडियो में